क्या घर में जो शिविलिंग रखते हैं उस पर सर्प होना जरूरी है क्या कि बहुत सुंदर संबाद जरा ध्यान रखिएगा इस संबाद को अपने जीवन में उतारिएगा इस संबाद को अपने जीवन में उतार कर रखिएगा कि मंदिर में जैसे शिविलिंग के उपर सर्प होता है तो क्या घर में जो शिविलिंग होता है उस पर सर्प रखना जरूरी होता है अगर आपके शिविलिंग के उपर सर्प है आप रखो मना नहीं है चांदी का सर्प है चांदी का रखो तांबे का हो तांबे का पीतल का हो पी सर्प को आप रख सकते हो मना नहीं हैर हम यह नहीं कहेंगे कि तुम उसको निकालो और निकाल कर कहीं विसर्जन करिया व्या निकाल कर कहीं छोडिया कि महारत हुआ हुआ कि हमारा तो कैकल इतना कहना आए कि घर में अगर मंदिर में घर के पूजन olmas में शंकर जी के शिविलिंग पर अगर सर्प रखा है तो बहुत अच्छा और अगर आपके मन में आए कि हमें अलग से हमारे यहां नहीं है तो हम क्या बनवाएं तो बनवाने की जरुवत भी नहीं है कुछ रखाएं तो बयुत अच्छा है बहुत अच्छी बात पर घर के शिमिलिंग पर अगर सर्फ नहीं है तो इलग से बनवा रखने की जरुषत निया है श्युलिंग में पहले से भी सर्फ होता यह महा-पुरान की कथा में ये कारकोट्व का कथा में इस पश्ट किया गया एक हजार सर्फ माता कद्रू के पुत्र हैं एक हजार पुत्र माता कद्रू के और एक हजार ये सर्फ जो माता कद्रू के हैं उसमें चोथे नंबर का सर्प है कारकोटक जो भगवान संकर के शिवलिंग से जाकर लिपट गया, भगवान संकर के शिवलिंग से जाकर लग गया, और भगवान की भक्ती में ऐसा डूबा, बस वो कारकोटक भी शिव से जुड़ने के बाद में, संकर को लगने के बाद में, वो कारकोटक भगवान के एक बार हिर्दय जित्त से गया अपिर उसकी जित्त वर्ती में कुछ दूसरा समाया ही नहीं है शम्भो शरने पड़ी